Hi my dear student, welcome you again in my YouTube channel magnetic tutorial. जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि प्लांट टिश्यू हम लोग अभी स्टार्ट करने वाले हैं। इसके पहले मैंने फर्स्ट पार्ट पूरा अच्छा से मैंने बता दिया है, तो आप फटाफट से जाके उस वीडियो को भी देख लो जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। मैंने बहुत सारे पार्ट को यहाँ से इरेज कर दिया है क्योंकि मैं ऑनलाइन क्लासेस भी लेता हूँ, इसलिए यहाँ आपको समझ में नहीं आ रहा होगा क्योंकि बहुत पार्ट यहाँ से इरेज हो चुका है। तो आप जाके पहला वीडियो जब तक नहीं देखेंगे तब तक आपको समझ में नहीं आएगा। तो हम लोग आज स्टार्ट करने वाले हैं व्हाट इज टिश्यू और what is the utility of tissue in multicellular organisms के बारे में हम पिछले क्लास में चर्चा कर दिए थे और ये भी बोले थे कि आप लोग भी खुद से इसका जो भी आंसर होगा उसको कमेंट सेक्शन में बताएंगे। तो दोनों चीज़ मेरे द्वारा चर्चा कर दिया गया था। अगर आपको परेशानी है ऐसे क्वेश्चंस में तो आप जाके मेरा फर्स्ट वाला पार्ट जरूर देखेंगे, क्योंकि मैं इस पार्ट में अगर बताऊंगा तो टाइम का वेस्टेज होगा। तो आज हम लोग स्टार्ट करने वाले स्टूडेंट प्लांट टिश्यू से। अब हम लोग देखो स्टूडेंट, यहाँ से प्लांट टिश्यू, एनिमल टिश्यू सब तो पढ़ना ही है, बट यहाँ पे सबसे एकदम आसान भाषा में मैं ये बताना चाहता हूँ कि पहले तो ये जानना जरूरी है कि प्लांट टिश्यू में क्या-क्या पढ़ना है। तो उस चीज़ को हम लोग फॉलो करते हुए स्टूडेंट यहाँ पे एक चार्ट ड्रॉ करेंगे और उस चार्ट से आप सभी को समझाएंगे हम कि क्या-क्या इसमें होता है। ठीक है, तो यहाँ से हम लोग स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि इसमें क्या-क्या है। जैसा कि आपको पता है कि प्लांट टिश्यू हम लोग पढ़ रहे हैं, तो एक लाइन यहाँ से पहले स्केच कर देते हैं। चलिए, अब यहाँ पे क्या करना है आपको, प्लांट टिश्यू पहले मैं यहाँ पे लिख देता हूँ प्लांट टिश्यू। ठीक है, अब प्लांट टिश्यू को हम लोग डिवाइड करेंगे स्टूडेंट कि प्लांट टिश्यू में आखिर होते क्या क्या है। तो पहले स्टूडेंट प्लांट टिश्यू को दो पार्ट में हम लोग डिवाइड कर देंगे। तो दो पार्ट चलिए यहाँ से डिवाइड कर दिए। तो दो पार्ट जैसे ही डिवाइड किए तो यहाँ पे आपका पहला पार्ट आएगा MERISTEMATIC TISSUE, जिसको हम लोग ग्रोइंग टिश्यू भी बोलते हैं स्टूडेंट। NCERT में चीज दिया हुआ आपको पढ़ाने, जब मैं पढ़ाऊंगा तब आपको समझ में आएगा। ठीक है, इसको डिवाइडिंग टिश्यू भी बोलते हैं। और आपका दूसरे तरफ यहाँ पे हो जाएगा परमानेंट टिश्यू। परमानेंट टिश्यू को बोलते हैं स्टूडेंट नॉन डिवाइडिंग टिश्यू, इसको ध्यान में रखिएगा। तो दो पार्ट यहाँ पे आपने कवर किया। अब आप आएंगे MERISTEMATIC TISSUE वाले पार्ट में, क्योंकि हम लोग को पढ़ना है MERISTEMATIC TISSUE पहले, फिर हम लोग आएंगे प्लांट टिश्यू में। तो यहाँ पे भी हम क्या करते हैं, तीन पार्ट में इसको डिवाइड कर देते हैं आसानी से। तो पहला पार्ट आपका होगा Apical meristem. पहला पार्ट क्या है आपका स्टूडेंट, Apical meristem. दूसरा पार्ट आपका होगा lateral, lateral meristem. ठीक है, और तीसरा पार्ट आपका स्टूडेंट होगा intercalary, intercalary मेरिस्टेम। तो आप स्टूडेंट समझ सकते हैं कि इतना सारा पार्ट हम लोग को कवर करना है। ये तीन पार्ट सिर्फ MERISTEMATIC TISSUE का, इसको ध्यान में रखिए, किस किस चीज का, सिर्फ MERISTEMATIC TISSUE का स्टूडेंट, सिर्फ MERISTEMATIC TISSUE. अब हम लोग परमानेंट टिश्यू में आएंगे, ये थोड़ा सा बड़ा है लेकिन इसको भी हम लोग कवर करेंगे, इसमें भी कोई परेशानी आपको नहीं होगी, मैं पूरा अच्छे से आपको बता दूंगा। अब आप आएंगे परमानेंट के दो पार्ट में। पहला आपका स्टूडेंट हो जाएगा सिंपल परमानेंट परमानेंट टिश्यू, ठीक है। और दूसरा पार्ट की अगर बात करें स्टूडेंट तो ये आपका हो जाएगा complex complex permanent tissue. PT में डायरेक्ट लिख देता हूं, आप समझ जाएंगे। कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू और आपका सिंपल परमानेंट टिश्यू, तो दो पार्ट यहाँ पे आप लोगों ने देखा। देखिए ये सभी चीज आपको कोई जल्दी दूसरे चैनल पे आपको देखने के लिए स्टूडेंट नहीं मिलेगा। इतना आपको अगर विश्वास है तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि आपको इस चैनल से जितने भी लेटेस्ट अपडेट हो, पूरा NCERT को मैं लाइन बाय लाइन यहाँ पे पढ़ाता हूँ, नाइन्थ टेंथ के सभी विषय के, जैसे कि आपका फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी को मेनली मैं यहाँ पे प्रेफर करूंगा। तो इस चीज़ के लिए तो आप जरूर इसको कवर कर सकते हैं। अब अगर हम लोग चर्चा करें स्टूडेंट आगे की, तो मैं दूसरा स्केच थोड़ा ले लेता हूँ, जैसे आपका हो गया ये वाला। चलिए, तो यहाँ पे अगर आप देखते हैं सिंपल परमानेंट टिश्यू में स्टूडेंट, तो यहाँ पे आप पढ़ पाएंगे दो पार्ट को, सॉरी तीन पार्ट को। तो पहला पार्ट आप यहाँ पे लिख सकते हैं पैरेन्काइमा। क्या लिख सकते हैं स्टूडेंट? पैरेन्काइमा। और दूसरे पार्ट की अगर बात करें तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं कॉलेन कॉलेन काइमा। बहुत बच्चे इसको चाइमा पढ़ते हैं, चाइमा नहीं पढ़ना है, कॉलेन काइमा पढ़ना है, ठीक है। जैसे आप काइटिन पढ़े हैं, काइटिन जो कि आपका बना हुआ है फंगल सेलवाल को बनाता है। जैसे हम प्लांट में आप पढ़ते हैं सेलवाल को बनाने वाला सेलुलोज है, तो वहाँ फंगल सेलवाल को बनाने वाला कौन है? काइटिन है। तो वहाँ पे चीटिन होता है, C H I T I N, लेकिन आप काइटिन पढ़ते हैं तो वही सही है। तो यहाँ भी वैसे ही कॉलेन काइमा पढ़ेंगे, पेरेन काइमा पढ़ेंगे, और आपका लास्ट इसमें हो गया स्टूडेंट स्क्लेरेन काइमा, ठीक है। इतना NCERT में खुल के तो कहीं लिखा नहीं है, बट मैं आपको ये जो क्विक रिकैप जो होगा ये वाला पोर्शन, इसको तो आप एकदम रट जाएंगे ये पूरा, कि कैसे मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अब स्टूडेंट यहाँ पे आते हैं फिर नेक्स्ट पॉइंट पे, पेरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा और आपका स्क्लेरेनकाइमा हो गया। अब आपको यहाँ पे एक और चीज मिलेगा, स्क्लेरेनकाइमा का भी स्टूडेंट दो पार्ट होता है। स्क्लेरेनकाइमा का भी स्टूडेंट दो पार्ट होता है, पहला आपका फाइबर्स और दूसरा आपका होता है स्क्लेरिड्स, स्क्लेरिड्स, ठीक है, इसको याद रखिएगा, फाइबर और स्क्लेरिड्स। अब आप सोच रहे होंगे कि सर सिर्फ यहाँ पे पार्ट ही बता रहे हैं, क्या इसके बारे में चर्चा करेंगे? तो हाँ, एकदम चर्चा करेंगे। अभी जस्ट इसके बाद हम लोग इसके बारे में ही पढ़ने वाले हैं, ठीक है। सभी का कवर तो नहीं करेंगे, लेकिन आज की क्लास में Apical meristem, लेटरल और इंटरकलरी का फंक्शन, कैरेक्टरिस्टिक्स, हर एक चीज कवर कर लेंगे। मतलब कि आपका MERISTEMATIC TISSUE आज मैं खत्म कर दूंगा, आपको कोई परेशानी नहीं होगी। आप कोई भी बुक सॉल्व करेंगे, कहीं का भी एमसीक्यू क्वेश्चन आ जाए, कुछ भी आ जाए, आपको हर एक चीज बन जाएगा इस पार्ट को पढ़ने के बाद, ठीक है।
फिर आते हैं स्टूडेंट अब कॉम्प्लेक्स टिश्यू में। तो देखिए कॉम्प्लेक्स टिश्यू थोड़ा सा थोड़ा सा अलग है सबसे, बट ये भी बहुत आसान है, इसको तो इजीली वे से आप पढ़ सकते हैं स्टूडेंट दो पार्ट में। तो आपका पहला पार्ट स्टूडेंट यहाँ पे आप लिख सकते हैं फ्लेम। बहुत बच्चे इसको फॉइलम पढ़ते हैं, फॉइलम। तो फॉइलम नहीं है, फाइलम भी नहीं है। फाइलम को डाइवर्सिटी चैप्टर में पढ़ाया जाएगा, पर डाइवर्सिटी चैप्टर तो हटा दिया गया है। यह है फ्लेम और यह है जाइलम। एक्सवाइलम बहुत कोई पढ़ता है, बहुत स्टूडेंट। देखिए स्टूडेंट आपको बताने का काम मेरा ही है, ठीक है। तो मैं बताऊंगा आपको बस क्या करना है, उसको बस फॉलो करना है। इसको क्या पढ़ना है स्टूडेंट, जाइलम पढ़ना है। अब थोड़ा कलर चेंज कर लेते हैं, थोड़ा दूसरा कलर में भी लिख देते हैं, रुकिए। चलिए, तो फ्लोएम में स्टूडेंट अगर कवर करेंगे तो फ्लोएम का भी मैं यहाँ पे पार्ट बता देता हूँ आपको। पहला पार्ट ऑफ फ्लोएम में हो जाएगा सिव ट्यूब। क्या होगा स्टूडेंट, सिव ट्यूब्स, ठीक है, सिव ट्यूब ध्यान में रखिएगा। दूसरा आपका हो जाएगा कॉम्पेनियन, कॉम्पेनियन सेल्स, याद रखेंगे कॉम्पेनियन सेल्स। और तीसरा पार्ट आपका हो जाएगा स्टूडेंट फ्लेम, फ्लेम पैरेन्काइमा। देखेंगे यहाँ पे पैरेन्काइमा, पोलन पैरेन्काइमा आप लिखेंगे, फ्लेम पैरेन्काइमा, ठीक है, फ्लेम पैरेन्काइमा लिखेंगे। फिर इसके बाद आप लिखेंगे phloem, phloem P H L O E M fibre लिखेंगे। क्या लिखेंगे, phloem fibre, phloem parenchyma, companion cell और आपका सिप ट्यूब। समझ में आ गया? ये चार पार्ट, चार पार्ट आपने किस में पढ़ा, फ्लेम में पढ़ा। अब आप सेम जाइलम में भी ऐसा ही पढ़ेंगे, लेकिन थोड़ा सा पहला दो पार्ट अलग होगा, जिसको आपको क्या करना पड़ेगा स्टूडेंट, रटना पड़ेगा। तो आपका यहाँ पे ट्रैकिड्स, दूसरा आप पढ़ेंगे वेसल्स, और तीसरा चौथा लगभग सेम आप देख सकते हैं, लगभग क्या पूरा ही से, बस नाम थोड़ा सा अलग है। यहाँ है जाइलम पैरेन्काइमा, जाइलम पैरेन्काइमा, ठीक है, और यहाँ है आपका जाइलम फाइबर, जाइलम फाइबर। बात समझ में आ रही है आपको? जाइलम पैरेन्काइमा और जाइलम फाइबर है, मतलब यही जो पैरेन्काइमा आप जो यहाँ पढ़ रहे हैं, इसी के यहाँ पे रिलेटेड यहाँ पे मैंने कुछ लिखा है, जाइलम पैरेन्काइमा, जाइलम फाइबर, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, इस चारों पार्ट के बारे में बताऊंगा, आखिर ये चारों पार्ट है क्या, इसमें क्या-क्या होता है, सभी चीज़ के बारे में आपको चर्चा करने वाला हूँ। सो आप परेशान नहीं होंगे, आप पूरे वीडियो को जब देख लेंगे पूरा पार्ट, ये आपका प्लांट टिश्यू आई थिंक और दो पार्ट लगेगा आज का पार्ट को लेकर, मतलब तीन पार्ट में पूरा प्लांट टिश्यू खत्म हो जाएगा। उसके बाद आप कहीं से भी क्वेश्चन बना ले, कुछ भी कर ले, आपका एकदम आसानी से आसानी में आपका सब कुछ आपका बन जाएगा। तो आज का क्लास जितना आपने अभी तक देखा आपको समझ में आ गया होगा कि प्लांट टिश्यू मैंने देखिए आपको इतना, ये देखिए एक मिनट, चलिए अब आप देख सकते हैं, एक बार मैं क्विक रिकैप कर दूं।
तो प्लांट टिश्यू स्टूडेंट बढ़ता है दो पार्ट में, किसमें किसमें? आपका पहला यहाँ पे MERISTEMATIC TISSUE, दूसरा आपका परमानेंट टिश्यू। उसके बाद आपका Apical meristem, लेटरल और intercalary meristem, जिसके बारे में हम लोग अभी चर्चा करेंगे, फिगर के साथ चर्चा करेंगे, ठीक है। ऐसे ही मैं नहीं पढ़ाऊंगा आपको, पूरा अच्छे से पढ़ाऊंगा। फिर परमानेंट टिश्यू की तरफ अगर बढ़ते हैं तो उसके भी दो पार्ट, सिंपल परमानेंट टिश्यू और कॉम्प्लेक्स परमानेंट। एक, एक चीज और, यहाँ पर जो MERISTEMATIC TISSUE है इनके भी जो एपिकल और लेटरल इंटरकैलरी इनका पार्ट तो नहीं है, लेकिन इसमें भी कुछ है जिसको मैं बताना चाहूंगा, वहां पे मैं बताऊंगा, अभी नहीं बताऊंगा क्योंकि अभी आपको कंफ्यूजन होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सिंपल और आपका कॉम्प्लेक्स। सिंपल में देख सकते हैं पेरेन्काइमा, कोलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा। स्क्लेरेन्काइमा में आपका फाइबर और स्क्लेरिड। अगर इस तरफ आते हैं स्टूडेंट, इस तरफ आपको देखने के लिए मिलता है कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू में आपका फ्लोएम और जाइलम। फ्लोएम में देखेंगे सीव ट्यूब, कंपेनियन सेल्स और फ्लोएम पैरेन्काइमा और फ्लोएम फाइबर। जाइलम में आएंगे तो ट्रैकिड्स, वेसल्स, जाइलम पैरेन्काइमा और जाइलम फाइबर। मतलब कि इतना आप बस अगर दिमाग में बैठा लेते हैं इतना ही चार्ट को जो आपकी स्क्रीन पर भी दिख रहा है, बस इतना ही, तो आपका समझिए प्लांट टिश्यू क्लियर हम करने वाले हैं, क्योंकि आपके दिमाग में ये सब चीज पहले से है। अगर ये है तो आप लाइन बाय लाइन मैं यहाँ से आज से पढ़ाने वाला हूँ। तो आज का तो पंद्रह मिनट इसी में बीत गया और थर्टी मिनट्स का मैं और वीडियो बनाऊंगा इसी के साथ, मतलब फोर्टी फाइव मिनट का ही वीडियो बनेगा, उससे ज़्यादा मैं नहीं बनाना चाहता क्योंकि बहुत बच्चे बोर भी फील करते हैं ना। थर्टी से फोर्टी फाइव मिनट बहुत इनफ है एक वीडियो के लिए। तो और जो आप थर्टी मिनट जो आपका होगा जिसमें हम लोग अभी पढ़ने वाले हैं क्या है स्टूडेंट, प्लांट टिश्यू का MERISTEMATIC TISSUE. तो यहाँ पे MERISTEMATIC TISSUE पढ़ने के लिए आपको देखने के लिए हमें मिल रहा है स्टूडेंट MERISTEMATIC TISSUE. जैसे ही हम स्टार्ट करने वाले हैं आपके सामने दो फिगर दिख रहा है, दो जार दिख रहा है। अब बहुत बच्चे को लगेगा आखिर ये है क्या, तो मैं बताता हूँ। यहाँ पे आपको जो सामने जो स्टूडेंट यहाँ पे दिख रहा है ये आपको ओनियन दिख रहा है। तो ओनियन जो दिख रहा है इसमें कुछ एक्सपेरिमेंट होने वाला है। तो एक्सपेरिमेंट भी हम लोग बायोलॉजी में पढ़ते हैं, केमिस्ट्री में पढ़ते हैं, उसी चीज़ के बारे में, ठीक है स्टूडेंट। तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं। अब देखिए इसको थोड़ा छोटा कर ले, एक मिनट, हाँ चलिए एक्टिविटी 6.1 ध्यान से देखिएगा, एक्टिविटी आपको बताया जा रहा है, ठीक है। Take two glasses jar and fill them with water. आप देख सकते हो ऊपर दो जार लिया गया है, वाटर से भर दिया गया है। Take two onion bulbs, bulbs का मतलब यहाँ पे आपका क्या होगा, ओनियन छोटा छोटा सेम साइज का बोल सकते हैं, अलग अलग साइज का भी आप ले ले सकते हैं, ठीक है। And place one on each other, और क्या करना है, दोनों जार के ऊपर, ईच अदर नहीं सॉरी ईच जार, दोनों जार के ऊपर आपको क्या करना है, प्लेस कर देना है एज शोन इन फिगर। और हाँ, ग्लास जो आपका जो जार होगा वो फुल होना चाहिए वाटर का, ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। ये हो गया। थर्ड पॉइंट यहाँ बोल रहा है observe the growth of roots in both the bulbs for few days. अब कुछ दिन तक आपको क्या करना है, ऑब्जर्व करना है रूट का ग्रोथ, ठीक है, पहले कुछ दिन तक। Measure the length of the root on day one, day two and day three. तो तीन दिन तक आपको मेजर करना है रूट्स को, ठीक है। लेकिन चौथे दिन क्या करना है स्टूडेंट, चौथे दिन आपको रूट का जो टिप होता है, root tip of the onion bulb in the jar two, jar two में सिर्फ क्या करना है, कट कर देना अबाउट वन सेंटीमीटर, सिर्फ वन सेंटीमीटर के, मतलब जार टू कौन है स्टूडेंट, ये वाला जार टू है, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये आपका जार टू है। तो ओनियन के रूट टिप को क्या करना है स्टूडेंट, वहां से कट कर देना, ठीक है। तो जैसे ही आप कट करेंगे, यहाँ पे लिखा है after this observe the growth of root in both the jars and measure their length each day for five or more day and records the observation in table like the table below. देखिए पहला यहाँ पे क्या लिखा है student, day one, day two, day sorry day one, jar one, jar two दोनों में आपको ऑब्जर्व करना है, डे टू में भी करना है, डे थ्री में भी करना है। लेकिन डे फोर में स्टूडेंट यहाँ पे एक चीज हो रहा है, यहाँ पे आपका डे फोर में जार टू वाले के, जार टू वाले में रूट टिप को क्या किया जा रहा है, काट दिया जा रहा है। बट अभी भी यहाँ पे डे फोर में आपका जार वन में अवेलेबल है, डे फाइव में भी है। अब आपको डे फोर के बाद से ऑब्जर्व करना है कि किसमें ग्रोथ कैसा हो रहा है, क्या अभी भी ग्रोथ सेम है, क्या अभी भी ग्रोथ दोनों का कम हो रहा है, क्या किसमें ज्यादा हो रहा है, किसमें कम हो रहा है, इस काटने के कारण रूट टिप का कोई फर्क पड़ रहा है कि नहीं पड़ रहा है, इसके बारे में एनसीईआरटी यहाँ से आपसे कुछ पूछना चाहता है, ठीक है। अब आइए यहाँ पे लिखा हुआ इसके बारे में हम लोग देखते हैं क्या क्या दिया हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टूडेंट, जो आप पढ़ेंगे from the above observation answer the following question. अब आपको आंसर देना है, तो बहुत ही आसान है, इसमें कुछ वैसा हार्ड नहीं है, ठीक है स्टूडेंट। लिखा हुआ है which of the two onion has longer roots and why. अब किसके पास ज्यादा लंबा रूट होगा और क्यों होगा, इसका आंसर आप सुन सकते हैं। जो आपका ओनियन है, ठीक है, जो आपका, अब मैं एक बार दिखा देता हूं, जो आपका ओनियन है जार वन में, मतलब कि ये वाला, ठीक है, ये वाला ओनियन जार वन का हुआ। जो आपका ओनियन जार वन में है, यहाँ पे बोला जा रहा है, मतलब कि जार, हाँ जार वन ही लिखते हैं, ठीक है। यहाँ का जो रूट होगा ये आपका होगा लॉन्गर। क्यों, क्यों लॉन्गर होगा स्टूडेंट? क्योंकि इधर तो आपने रूट टिप्स को काट दिया। अब रूट टिप जब आप काट दिए तो रूट का ग्रोथ ही नहीं होगा, क्योंकि रूट टिप्स में आपका Apical meristem होता है, जो हम अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं। आप देख सकते हैं स्टूडेंट, यहाँ पे Apical meristem को मैं कवर कर रहा हूँ, यहाँ पे बता रहा हूँ। आप इतना हड़बड़ाएंगे नहीं, आपको अभी Apical meristem का कैरेक्टरिस्टिक्स, प्रॉपर्टी, फंक्शन सभी चीज के बारे में, एपिकल हो, लेटरल हो, इंटरकैलरी हो, सभी के बारे में अभी मैं बताऊंगा। बट यहाँ पे एक्टिविटी एनसीईआरटी यहीं कुछ कुछ चीज में एनसीईआरटी क्या करता है, कमी करता है, एक्टिविटी को पहले डाल देता है। पहले तो भाई आप एक्सपेरिमेंट जो करा रहे हैं, यहाँ पे जो एक्सपेरिमेंट लिखे हैं, पहले इसके बारे में आपको थोड़ा थ्योरी बताना चाहिए ताकि स्टूडेंट को भी समझ में आए। टीचर तो समझ लेगा, बट स्टूडेंट को थोड़ा सा अलग लगता है, क्योंकि फर्स्ट बार वो लोग पढ़ रहे हैं, उनको लगा कि आखिर ये सब क्या क्या बोल रहे हैं, लॉन्गर टिप होगा तो Apical meristem क्या क्या सर बोल रहे हैं। तो देखिए स्टूडेंट, Apical meristem आपका रूट टिप्स, स्टेम के टिप्स पे, ब्रांच के टिप पे ये प्रेजेंट होता है। और ये इसका काम होता है कि वो रूट को, शूट को, सभी चीज को क्या करे, इलोंगेट करे, ग्रोथ उसका, ग्रोथ किससे हो, इसी से हो, MERISTEMATIC TISSUE से ही हो। और MERISTEMATIC TISSUE के पास कौन सा है, Apical meristem से हो। देखिए MERISTEMATIC TISSUE ऐसे मेनली ग्रोथ के लिए है, ग्रोइंग टिश्यू बोला जाता है, डिवाइडिंग टिश्यू बोला जाता है, क्योंकि आपको पता है बिना डिवाइड के कोई चीज ग्रोथ नहीं करेगा। आपको पता है, आपने पढ़ा है माइटोसिस और मियोसिस के बारे में सेल वाले चैप्टर में, लास्ट वाले पार्ट में, मतलब कि पांचवा पार्ट मैं पढ़ा दिया हूं वहां पे। तो वैसा ही यहाँ पे भी कुछ है, जब तक कि आपका डिवाइड नहीं होगा तब तक आपका कोई भी चीज ग्रोथ नहीं करेगा। आपको समझ में आ गया।
जार वन में आपका लॉन्गर होगा क्योंकि आपने जार टू में क्या किया, आपने कट कर दिया था, ठीक है। तो आपको समझ में आएगा जहां पे आपका रूट क्या होगा, यहाँ पे स्टॉप ग्रोइंग आप लिख सकते हैं, स्टॉप ग्रोइंग। हाँ, ये स्टॉप ग्रोइंग कब से होगा स्टूडेंट, चौथे दिन से, क्योंकि आपने कब काटा था आप देख सकते हैं चौथे दिन में काटा था, याद आ रहा है आपको, चौथा दिन में मैंने यहाँ पे कट किया था, मैंने यहाँ पे बताया था आपको, ठीक है। अब आते हैं फिर, लेकिन आपसे अगर क्वेश्चन पूछे कि जार वन क्या कंटिन्यू होगा, तो आप बोलेंगे यस सर एकदम कंटिन्यू होगा, क्योंकि मैंने काटा जार टू को, तो जार वन में क्यों नहीं क्यों क्यों प्रॉब्लम नहीं होगा, जार वन तो आराम से अपना ग्रो करेगा क्योंकि वो अलग है। अगर अच्छा मानो दो स्टूडेंट पढ़ रहे हैं क्लास में, एक स्टूडेंट मान लो कि तबीयत खराब हो गया, तो क्या दूसरा का भी तबीयत खराब हो जाएगा, क्या दूसरा भी पढ़ाई में मन नहीं लगेगा, उसका मन नहीं लगेगा, पता चलता है कि उसका तबीयत खराब है, लेकिन दूसरा का क्या है, दूसरा तो अलग से अपना अलग इन्वायरमेंट में पढ़ रहा है, अलग ध्यान दिए हो, तो उससे कोई मतलब नहीं है। यहाँ पे दो जार अलग अलग है, दोनों जार का जो ओनियन है अलग अलग है, ओनियन का जो बल्ब जो आपको यहाँ ओनियन का जो रूट टिप को काटा जा रहा है वो अलग है, तो दूसरे वाले में भी ग्रोथ यहाँ पे होगा, और जिसका रूट को कट किया गया है, रूट टिप्स को कट किया गया, सॉरी Apical meristem को, वहां पे ग्रोथ आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। बात समझ में आ गई स्टूडेंट, यहां तक आई थिंक कोई आपको परेशानी नहीं होनी चाहिए। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ये आपका सॉल्व हो गया, यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगा। सेकंड नंबर पे आते हैं, do the roots continue growing even after we have removed their tips, क्या कंटिन्यू करेंगे ग्रोइंग, तो आप लिखेंगे नो, एकदम नहीं करेगा क्योंकि स्टॉप हो जाएगा, स्टॉप हो जाएगा। देखिए स्टूडेंट यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है स्टॉप ग्रोइंग, ये आपका सेकंड नंबर का है आंसर। किसका है आंसर स्टूडेंट, सेकंड नंबर का। आप लिखेंगे नो, यहाँ पे नो स्टॉप ग्रोइंग, मतलब रुक जाएगा वहीं पे, ठीक है, क्योंकि आपने रूट टिप्स को वहां पे हटा दिया। अब बहुत बच्चे सोच रहे होंगे सर रूट टिप्स हटाने से क्यों नहीं ग्रो करेगा, ऐसा क्या है, हम लोग का पैर अगर कट जाए तो क्या हम लोग का बॉडी ग्रोथ नहीं करेगा? तो देखो बाबू, हम लोग से कंपेयर किया जाए प्लांट्स का थोड़ा अलग यहाँ पे स्ट्रक्चर, इसके बारे में हम लोग अभी पढ़ने वाले हैं। यहाँ पे डिवाइडिंग नॉन डिवाइडिंग रीजन यहाँ पे बटा हुआ है कि कौन सा रीजन डिवाइडिंग होने वाला है, किसके कारण होने वाला है, कौन से टिश्यू के कारण होने वाला है, सभी चीज यहाँ पे लिखा हुआ है। थर्ड नंबर क्वेश्चन की तरफ आते हैं, ज्यादा डिस्कशन नहीं करते हुए, ठीक है। Why would the tips grow, sorry tips stop growing in jar two after we cut. देखो स्टूडेंट, यहाँ पे आपसे एनसीईआरटी क्वेश्चन पूछता है, बट यहाँ पे आपको ये क्वेश्चन कभी नहीं समझ में आएगा ना कभी बनेगा। क्यों? क्योंकि आपका जो ये एनसीईआरटी जो क्वेश्चन पूछा है, इसी क्वेश्चन का आंसर आपके इस पूरे पार्ट में यहां से लेकर एपिकल जितना दूर है यहां तक, देखो यहां तक पूरा Apical meristem इसी में पढ़ना है। तो आप सोच रहे होंगे कि क्वेश्चन पहले दिया है और थ्योरी बाद में बताया। तो मैंने अभी आपको बोला कि एनसीईआरटी बहुत जगह पे थोड़ा बहुत मिस्टेक करता है, पहले थ्योरी देना चाहिए तब उसके बारे में क्वेश्चन डिस्कशन हो या फिर एक्टिविटी हो तब देना चाहिए। मैं बहुत बार इस चीज को ऑब्जर्व किया हूँ, ये बहुत बच्चे के लिए ये थोड़ा सा तकलीफ बन जाता होगा, थोड़ा सा प्रॉब्लम भी होता होगा, क्योंकि आपको समझ में नहीं आएगा। आप ये थर्ड नंबर यहाँ पे पढ़ रहे हैं, हाँ, हो सकता है आपको पढ़ा दिया गया क्लास में तो आप बना सकते हैं, उस वक्त तो फट से दिमाग में आएगा कि सर यहाँ पे Apical meristem आप कैसे बोल रहे हैं कि नहीं बनेगा, एकदम बन जाएगा। लेकिन आप उस बच्चे से पूछिए, चाहे आप खुद से पूछिए कि आप फर्स्ट दिन जिस दिन आपके क्लास में नहीं पढ़ाया गया था उस दिन अगर ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता कि रूट टिप्स को हटा दिया जाए तो क्या ग्रोथ होगा या नहीं होगा, आप खुद कंफ्यूज होते होते कि नहीं। अगर हम लोग का एक उंगली या फिर कोई भी एक फिंगर हटा दिया जाए, काट दिया, क्या हम लोग का बॉडी का ग्रोथ नहीं होगा? होगा। तो आप यहाँ पे कंफ्यूज होंगे उस चीज से, बट यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना। इसका आंसर अब हम बताने वाले हैं, या फिर थोड़ा सा आप सुन लें, उसके बाद हम यहाँ से टॉपिक स्टार्ट करेंगे। देखिए यहाँ पे इसलिए स्टॉप हो जाए क्योंकि आपने किस चीज को काटा, रूट टिप्स को, और उस रूट टिप में मैं यहाँ लिख देता हूँ, उस रूट टिप्स में student tips T I P S tips में क्या होता है, Apical meristem होता है, Apical meristem होता है, जिसके बारे में हम लोग यहाँ पे चर्चा कर रहे हैं। Apical meristem आपका, और आपका एपी, अ, क्या बोलते हैं, इंटरकैलरी, और आपका लेटरल। देखो तीन पार्ट हम लोग यहाँ पे पढ़ने वाला है, तीन पार्ट कवर करना है, सॉरी, ठीक है। तो Apical meristem यही जो आपका है, इसी के बारे में हम लोग अभी पढ़ने वाले हैं, यही आपका मेन पार्ट समझ लीजिए इसी को, ठीक है। चलिए कहाँ रह गए हम लोग, हाँ यहाँ पे आ गए। तो यहाँ सब लाइन बाय लाइन पढ़ना स्टार्ट करें स्टूडेंट को, यहाँ पर दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए I think, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग लाइन बाय लाइन पढ़ के आगे आगे अब बढ़ते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला पॉइंट यहाँ पे स्टूडेंट लिखा हुआ आप देख सकते हैं, आपकी स्क्रीन पे दिख रहा होगा, the growth of plants occurs only in certain specific region. क्या लिखा हुआ है, जो ग्रोथ ऑफ प्लांट जो स्टूडेंट यहाँ से हो रहा है, जो प्लांट में जो अकर करता है, ये कुछ ही स्पेसिफिक स्पेशलाइज किए गए उस रीजन को, वहीं पे ग्रोथ होगा। बात समझ में आ रही है आपको? वहां भी मैं बताया था जब प्लांट और एनिमल का जब चर्चा कर रहा था कि किसमें ग्रोथ स्पेसिफिक है, किसमें ग्रोथ लिमिटेड है, किसमें क्या है, कौन स्टेशनरी है, सब कुछ मैंने बता दिया। इसलिए फर्स्ट पार्ट का जो वीडियो था वो भी आपका 35 या 40 मिनट्स का था, सिर्फ मैंने वहाँ फर्स्ट पेज ही पढ़ाया था, इंट्रोडक्शन ही था, लेकिन उसमें बहुत सारा चीज़ था। तो जो बच्चे अभी इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप फर्स्ट पार्ट जरूर स्टूडेंट देखेंगे। अगर फर्स्ट पार्ट नहीं देखे हैं तो मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा सेकेंड पार्ट भी आप मत देखें, क्योंकि आपको समझ में नहीं आने वाला है, आधा अधूरा आएगा, उससे आप ही को प्रॉब्लम होगा, आपको ही को लगेगा कि इस चैनल पर अच्छे ढंग से पढ़ाया नहीं जाता। तो आप पहले फर्स्ट पार्ट जरूर पढ़ेंगे, सेकंड पार्ट पढ़ेंगे, फिर then follow जैसा आपका आता रहेगा थर्ड फोर्थ फाइव जहां तक जाएगा वहां तक पढ़ेंगे, तो आपको एकदम गारंटी आपको पूरा ही पूरा आ जाएगा, ठीक है। अब आते हैं अपने पॉइंट पे, this is because the dividing tissue also known as meristematic tissue. तो डिवाइडिंग जो टिश्यू होता है उसको हम लोग MERISTEMATIC TISSUE बोलते हैं। तो यहाँ स्टूडेंट आप लिख सकते हैं dividing tissue is also known as meristematic tissue. इसको आप लोग ग्रोइंग टिश्यू भी बोल सकते हैं स्टूडेंट, याद रखिएगा। Is located only at these points, सिर्फ वही पॉइंट्स पे लोकेटेड होता है, इसी के कारण यहाँ पे ग्रोथ आपका अकर नहीं किया। क्या लिखा हुआ है, depending on the region where they are present, meristematic tissue are classified as apical, lateral और इंटरकलरी। मैंने आपको अभी क्या बताया था कि MERISTEMATIC TISSUE तीन पार्ट में यहाँ पे है, एपिकल, लेटरल और इंटरकलरी, जिसमें सबसे ज्यादा बेहतरीन पार्ट जो हम लोग पढ़ेंगे अभी वो एपिकल ही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट, यहाँ से लिखा हुआ है new cells produce by meristem, sorry देखिए MERISTEMATIC जो टिश्यू होता है वहां से जो बनता है एपिकल, लेटरल और इंटरकलरी। तो Apical meristem भी आप बोल सकते हैं, लेकिन Apical MERISTEMATIC TISSUE थोड़ा बड़ा हो जाता है, इसीलिए यहाँ पे Apical meristem बोलना है, lateral meristem बोलना है और इंटर मेरिस्टेम बोलना है, ठीक है। Are initially like those of meristem itself, but as they grow and mature, their characteristics slowly change and they become differentiated as component of the other tissue. देखिए ध्यान से समझिएगा इस पॉइंट को। न्यू सेल्स जो प्रोड्यूस होता है मेरिस्टेम के द्वारा are initially like those of meristem itself, वो पहले खुद के द्वारा खुद ही जैसा होते हैं, जैसा ग्रो किए खुद के जैसा ही एकदम सेम टू सेम वैसा ही होंगे, मतलब क्लोन आप बोल सकते हैं। बट यहाँ पे लिखा हुआ एक पॉइंट कि बट एज दे ग्रो, जैसे जैसे वो ग्रो करते हैं एंड मैच्योर मतलब कि बड़े होते हैं, देयर कैरेक्टरिस्टिक स्लोली चेंज, उनका कैरेक्टर चेंज हो जाएगा स्टूडेंट, ठीक है। उनका बोल सकते हैं उनका प्रॉपर्टी आप बोल सकते हैं चेंज होने लगता है, उनका जो फंक्शन है थोड़ा बहुत यहाँ पे चेंज आएगा। क्या आएगा? दे बिकम डिफरेंशिएटेड, वो क्या हो जाएंगे? डिफरेंशिएटेड हो जाएंगे as component of other tissue, और दूसरे टिश्यू का कंपोनेंट यहाँ पे बन जाएंगे। अब हम, अब आप मेरी बात को ध्यान से समझेंगे स्टूडेंट, ध्यान सबको समझना पड़ेगा तभी समझ में आएगा। मैं यहाँ पे एक पॉइंट लिख रहा हूं, डिफरेंशिएशन। डिफरेंशिएशन बहुत बड़ा पॉइंट यहाँ पे लिख रहा हूं मैं, ठीक है, आपको ध्यान से समझिएगा तो आपको समझ में आएगा। डिफरेंशिएशन का स्टूडेंट मतलब क्या होता है? ऐसा डिफरेंशिएटेड प्लांट जो दोबारा डिवाइड नहीं कर पाए या फिर प्रोड्यूस नहीं कर पाए कैसा भी एक कोई भी टाइप ऑफ सेल को, बात समझ में आया? इसी को बोलते हैं डिफरेंशिएशन। तो यहाँ पे क्या लिखा है? Become differentiated as component of other tissue. तो मैं यहाँ पे आपको लिख देता हूं एकदम आसान भाषा में, थोड़ा सा मैं कलर चेंज कर दूं, हाँ चलिए, कि differentiated, differentiated plant cell, differentiated plant cell ही लिखता हूं, ठीक है। Can not, C A N T लिखा हुआ, कैन नॉट उसको पढ़िएगा, डिवाइड और प्रोड्यूस, कैन नॉट डिवाइड और produce any type of cells, any type of cells, इसको याद रखिएगा। क्या लिखा हुआ है यहाँ पे? ऐसा प्लांट सेल, ठीक है, ऐसा डिफरेंशिएटेड प्लांट सेल जो दोबारा डिवाइड नहीं कर पाए और ना ही प्रोड्यूस कर पाए दूसरा कोई भी सेल को, मतलब कि वो फिक्स हो गया वहीं पे जाके। और इसके पहले तक जो था वो था आपका MERISTEMATIC TISSUE, जो फिक्स हो गया स्टूडेंट उसको परमानेंट टिश्यू बोलते हैं, वहां से परमानेंट आपका स्टार्ट होता है। बट अभी हम लोगों को पढ़ना है यहाँ पे मेरिस्टेमेटिक और मेरिस्टेमेटिक के तीन पार्ट। तो हम लोग डिफरेंशिएशन बाद में पढ़ेंगे, बट यहाँ पे जब क्वेश्चन ये डिफरेंशिएटेड का आया था इसीलिए मैंने आपको समझा दिया। तो बहुत बच्चे इस चीज को हल्का में एकदम ले लेते हैं, या बहुत टीचर्स भी एकदम इजीली पढ़ा देते हैं डिफरेंशिएटेड कुछ नहीं है, लेकिन देख लो डिफरेंशिएशन का मतलब ये होता है।
आपको यहाँ पे दिख रहा है Apical meristem हो गया स्टूडेंट, ये Apical meristem के ऊपर वाला पार्ट दिखाया जा रहा है। यहाँ पर आपका intercalary meristem और यहाँ पर आपका lateral meristem. अब तीनों के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं, तीनों का यूज क्या है, तीनों का क्या काम है। चलिए फिर ठीक है, ये लोकेशन था आपको एग्जाम में, ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है बहुत बार, NCERT में जो क्वेश्चन आपका दिया हुआ है MERISTEMATIC TISSUE, इसको आप पूरा याद कर लेंगे। ठीक है स्टूडेंट, <coughs> यहाँ से बढ़ते हैं। चलिए, Apical meristem is present at the growing tips of stem roots. याद रखिएगा स्टेम रूट्स, इसके साथ साथ मैं यहाँ पे आपको लिखवा दूं ब्रांचेज, आप इसको लिख लेंगे branches, and increase the length of the stem. इसका काम क्या है, स्टेम के लेंथ को बढ़ाना और रूट के लेंथ को बढ़ाना। बात समझ में, इसका काम यही है, स्क्रीन सॉरी स्टेम और रूट के लेंथ को क्या करना, सिंपली बढ़ा देना। आगे लिखा है, यहां से ध्यान से देखेंगे आगे क्या लिखा है, सॉरी एक minute, the girth of the stem और root increases due to lateral meristem cambium. क्या लिखा है समझेंगे फिर से, lateral meristem के द्वारा क्या होता है, गिर्थ। और अब बहुत बच्चे सोच रहे होंगे सर गिर्थ क्या होता है, मैं सभी चीज बताने वाला हूं, क्योंकि मैं पहले ही आपसे वादा प्रॉमिस किया हूं कि इस चैनल पे जो भी वीडियोस होंगे NCERT पूरा बेस्ड होगा और पूरा लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन होगा, जो कि आपको पूरे यूट्यूब चैनल पे कहीं देखने के लिए नहीं मिलेगा। गिर्थ का मतलब स्टूडेंट होता है सरकमफेरेंस, मोटापा आप बोल सकते हैं, मोटापा, ठीक है, मोटापा जो आपका पेड़ का या फिर प्लांट्स का जो मोटापा होता है, सरकमफ्रेंस गिर्थ उसको बोलते हैं, या वो यहाँ पे चर्चा कर रहा है स्टीम और रूट के बारे में, वो इंक्रीज होगा यही lateral meristem के चलते। किसके चलते, लेटरल। और आपका, आपका Apical meristem क्या करेगा स्टूडेंट, Apical meristem ग्रोथ कराएगा, इलोंगेटेड कराएगा, इलोंगेशन प्रोवाइड करेगा, ग्रो करेगा किस चीज को, टिप्स ऑफ स्टेम और रूट्स को। बात समझ में आ रही है, स्टेम और टिप्स के रूट्स को। हालांकि ये आपके ब्रांच में भी प्रेजेंट होता है, वहां भी ग्रोथ होता है। अब आते हैं आपका intercalary meristem. Intercalary meristem में क्या लिखा है, seen in some plants is located near the nodes. Node में प्रेजेंट होता है स्टूडेंट। आपको अब पूछेंगे सर नोड क्या है, तो आपको पता है स्टूडेंट नोड क्या है। वैसे कि आप प्लांट्स के बारे में आप पढ़ रहे हो, मान लो एक सिंपली मैं यहाँ पे स्ट्रक्चर बना रहा हूँ, ठीक है, एक प्लांट का ट्री का ही समझ लो, जो समझ लो भाई, मान लो ऐसा ऐसा कुछ करके प्लांट है ऐसा, ठीक है, प्लांट टाइप का, और यहाँ से बहुत सारे ब्रांचेज निकले हैं, है ना, ब्रांचेज, और ये ब्रांच फिर आगे जाके क्या होता है, बढ़ता भी है ना, बढ़ता है, फिर ऐसे ऐसे करके बहुत सारा अलग अलग ब्रांच में बढ़ जाता है। तो ये जो पॉइंट हो गया स्टूडेंट, ये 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 पॉइंट आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, एक मिनट, ये जो पॉइंट हो गया इसी को बोलते हैं नोड। और ये जो डिवाइड होता है आगे चल के, इसको फिर जो मतलब ब्रांच से जो डिवाइड हुआ आगे चल के उसी को बोलते हैं यहाँ वाले पॉइंट्स को इंटरनोड, ये वाले पॉइंट को, मतलब पहले नोड्स फिर उससे जो डिवाइड हो उसको इंटरनोड। बात समझ में आ रही है? कोई दिक्कत यहाँ तक, कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। सही आपको नोड्स इंटरनोड्स आप बोल सकते हैं, दोनों में पाया जाता है, ठीक है। कौन सा आपका क्या पाया जाता है? आपका intercalary meristem. बात समझ में आ गई? आप यहाँ पे अब देखेंगे स्टूडेंट कुछ पॉइंट्स लिखा हुआ जिसको मैं पढ़ूंगा और उसके बाद फिर मैं वहीं पे आऊंगा जहां पे आपका एपिकल, लेटरल और मेरिस्टेम आपको फिर से पढ़ना है। मैं उसके बारे में बताऊंगा, उसका फंक्शन क्या है, क्या और प्रॉपर्टी है। पंद्रह मिनट लास्ट आपका फिर से ट्राई करूंगा आपको बताने का कि आप समझ ले। लिखा हुआ है cell of meristematic tissue are very active, बहुत ज्यादा एक्टिव होते हैं क्योंकि ये ग्रोइंग स्टेज में होते हैं, मैच्योर स्टेज में होते हैं, इससे आपको समझ में आ रहा है। They have a dense cytoplasm, dense मतलब घना साइटोप्लाज्म आप बोल सकते हैं, ठीक है। Thin cellulose walls and prominent nuclei. Prominent का मतलब यहां पे समझिएगा बात, प्रोमिनेंट का मतलब होता है student large nucleus, large nucleus यहाँ पे प्रेजेंट होता है। लार्ज वर्ड याद रखिएगा, prominent nucleus, fix nucleus large होता है। दे लैक वैक्यूल्स। अब आप समझेंगे स्टूडेंट यहाँ पे ध्यान से, प्लांट का सेल हो गया है ना, इसमें आपका यहाँ पे न्यूक्लियस भी हो गया इतना बड़ा, ये पूरा न्यूक्लियस है, याद रखिएगा पूरा न्यूक्लियस है, और साइटोप्लाज्म इधर इधर हो गया, अगल बगल वाले इलाका, मान लो साइटोप्लाज्म है, साइटोप्लाज्म में ही न्यूक्लियस भी होता है, पूरा साइटोप्लाज्म ही है, ठीक है। तो यहाँ पे वैक्यूल क्या होगा, वैक्यूल क्या होगा स्टूडेंट, वैक्यूल एब्सेंट होगा, वैक्यूल क्योंकि इसके पास क्या है, लार्ज न्यूक्लियस है, याद रखिएगा क्या है इसके पास स्टूडेंट, लार्ज न्यूक्लियस है। बात समझिए, ये प्लांट सेल है, पीसी में यहाँ पे लिख देता हूँ प्लांट सेल, अब कंप्यूटर और लैपटॉप वाला पीसी आप मत समझ लिए, ठीक है। आते हैं अपने पॉइंट पे, can you we think why they lack nucleus, why they lack vacuole? तो हाँ एकदम पता है, क्योंकि इसके पास प्रोमिनेंट न्यूक्लियाई है जो कि एक बड़ा न्यूक्लियस, लार्ज न्यूक्लियस को दर्शा रहा है, इसी के कारण यहाँ पे वैक्यूल क्या होगा स्टूडेंट, एब्सेंट होगा। बात समझ में आ रहा है? You might want to refer the function of vacuoles in the chapter of cell. तो देखो स्टूडेंट, यहाँ एनसीईआरटी बार बार थोड़े थोड़े पॉइंट पे ही बोलता है, रेफर है, रेफर है, क्यों? ताकि बच्चे बार बार जाके रिकैप कर पाए। तो मेरे बच्चे यहाँ पे कैसे रिकैप करेंगे, इस चैनल पे ही डाला हुआ है, पूरा बताया गया है, अच्छे ढंग से पढ़ाया गया है। तो फटाफट जाइए और फोर्थ पार्ट भी आप सेल का पढ़ लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा कि वैक्यूल का फंक्शन मैंने आपको क्या पढ़ाया था। मैं अभी बताऊंगा, फिर आपका टाइम वेस्ट होगा, फिर जो बच्चे को पता है वो बच्चे सोचेंगे कि सर टिश्यू के बजाय फिर वैक्यूल में चले गए, है ना। तो सबको देख के चलना है, इसीलिए आप फंक्शन ऑफ वैक्यूल जाके कहाँ से पढ़ेंगे स्टूडेंट, पार्ट फोर या फिर पार्ट थ्री होगा किस चीज का, सेल का, वहां से जाके फटाफट जाके पढ़ लीजिए इस चीज को, ठीक है। तो हम लोग इतना समझ में आ गया, एपिकल क्या है, लेटरल क्या है, इंटरकैलरी क्या है। बट मैं यहाँ पे आपको बताता हूँ, इतना आपसे समझ में नहीं आया। अब बहुत बच्चे सोचेंगे सर ऐसा क्यों बोल रहा है, तो मैं बताता हूँ आपको। देखिए आपको यहाँ पे मैं समझाने वाला हूँ कि एपिकल, लेटरल और इंटरकैलरी इतना आसान नहीं है और क्या-क्या होगा इसमें। रुकिए, ये हो गया दो लाइन, यहाँ पे दो लाइन मैंने कर दिया स्केच। अब हम लोग आते हैं अपने पॉइंट पे, ठीक है। अब यहाँ पे पहला हम लोग लिखेंगे MERISTEMATIC TISSUE। क्या लिखेंगे पहला? मेरिस्टेमेटिक। जल्दी जल्दी एकदम कवर करना हम लोग को, MERISTEMATIC TISSUE याद रखिएगा। MERISTEMATIC TISSUE के स्टूडेंट क्या बोल सकते हैं? ग्रोइंग टिश्यू। क्या बोल सकते हैं? ग्रोइंग। डिवाइडिंग टिश्यू क्या बोल सकते हैं? डिवाइडिंग टिश्यू, ठीक है। कोई दिक्कत यहाँ तक? कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलिए अब फिर आते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट पॉइंट स्टूडेंट क्या होने वाला है यहाँ पे ध्यान से देखेंगे। यहाँ पे क्या होता है, एक ग्रुप ऑफ लिविंग सेल। देखो ऐसे तो प्लांट में मेनली क्या पाया जाता है, मेनली आपका डेड ही होता है, लेकिन MERISTEMATIC में क्या होगा, ज्यादातर लिविंग सेल क्या करेगा, एबिलिटी रहेगा उनके पास किस चीज का, ग्रोथ करने का, डिवाइड करने का, और ये ग्रोथ और डिवाइड जो होगा रिपीटेड मोड में होगा, रिपीटेडली होगा। बात समझ में आ रही है। और एक न्यू यहाँ पे आप बोल सकते हैं नया सा सेल यहाँ पे डिस्कवर करेगा, नया इसमें कुछ चीज का फॉर्मेशन होगा, उसी को MERISTEMATIC TISSUE बोलते हैं। क्या क्या मैंने बताया, group of, group of living, group of living cell with, group of living cell with ability, with ability to divide, ability to divide, repeat, याद रखिएगा रिपीटेडली, रिपीटेडली बोल सकते हैं यहाँ पे आप, टीडली, ठीक है। एंड फॉर्म न्यू सेल, इसको भी आप याद रखिएगा, न्यू सेल, न्यू सेल बनता है स्टूडेंट, तभी आप उसको बोल सकते हैं MERISTEMATIC TISSUE। बात समझ में आ रही है इसको, आपको समझ में कोई दिक्कत? इसीलिए स्टूडेंट आपको पता होना चाहिए एक टिश्यू कल्चर एक पॉइंट है। क्या है स्टूडेंट? टिश्यू कल्चर जो आगे आपको पढ़ने के लिए मिलेगा, टिश्यू कल्चर। इसमें क्या होता है, ऐसे ही MERISTEMATIC सेल्स को, ठीक है, जो एबिलिटी होता है इनके पास किस चीज का, रिपीटेड डिवीजन, मतलब रिपीटेड डिवीजन का, ठीक है, और एक नया राइज आप बोल सकते हैं, नया यंग वन यहाँ पे डेवलप करने का, जो कि प्लांट से ही प्लांट आप डेवलप कर सकते हैं। तो टिश्यू कल्चर एक ऐसा कल्चर है जहां पे आप एक तरह से बोल सकते हैं, एक टेक्निक है जहां पे आप क्लोन ऑफ प्लांट्स प्रोड्यूस कर सकते हैं, प्रोड्यूस क्लोन ऑफ प्लांट्स। अब आप सोचेंगे आखिर ये होता कैसे, तो आप, ये तो आप खेती भी करके हो सकता है, बट आपको खेती करने के लिए आपको सीड्स का जरूरत है, लेकिन यहाँ पे क्या आपको सीड्स का जरूरत है स्टूडेंट? सीड्स का जरूरत नहीं है। पॉलिनेशन का स्टूडेंट जरूरत है? पॉलिनेशन का भी स्टूडेंट जरूरत नहीं है। बात समझ में आ रही है? इन दोनों पॉइंट्स का यहाँ पे जरूरत नहीं है। तो इसका मतलब ये आपके लिए एक टेक्निक है, एक टेक्निक है बहुत अच्छा, आप बोल सकते हैं कि कितना अच्छा टेक्निक है, इजीली वे से आप प्लांट को क्लोन बना सकते हैं अपने फील्ड में। समझ में आ रहा है? कोई दिक्कत यहाँ तक? कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। इससे आपको बहुत सारा बेनिफिट है, सीड का जरूरी नहीं है, पोलिनेशन का जरूरी नहीं है, और यहाँ पे आपको जो रिस्क होता है आपके डिजीज होने का, वो भी आपका क्या होगा, कम हो जाएगा। आप यहाँ पे लिख सकते हैं Risk of disease, risk of disease क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, कम, आप ऐसे करके, ठीक है, डिक्रीज, डिक्रीज लिख दीजिए, डिक्रीज। कोई दिक्कत यहाँ तक? डिजीज जो आपके प्लांट्स में होते हैं उनका आपको रिस्क लेने का यहाँ पे जरूरत, क्योंकि ये रिस्क नहीं होता है, ठीक है। यहाँ पे तो ये आपको टिश्यू कल्चर अलग सा पॉइंट था, मैंने यहाँ पे बता दिया, आप इसको बाद में इसको कवर कर लेंगे कभी, ठीक है। अब आते हैं अपने पॉइंट जो हम लोग पढ़ रहे थे, क्योंकि पॉइंट ही पढ़ना है हम लोग को, तो पॉइंट में आते हैं, देखते हैं और क्या क्या है। MERISTEMATIC आपने पढ़ लिया, अगर MERISTEMATIC के कैरेक्टर की बात करो तो और भी आप कैरेक्टर इसमें लिख सकते हैं। क्या क्या होता है इसके पास, आपने क्या क्या पढ़ा, प्रोमिनेंट न्यूक्लियस पढ़ा स्टूडेंट, प्रोमिनेंट न्यूक्लियस पढ़ा। दूसरा आपने क्या पढ़ा कि इसके बाद वैक्यूल एब्सेंट होता है। वैक्यूल क्या होता है स्टूडेंट, एब्सेंट होता है, या तो फिर प्रेजेंट होगा तो फिर स्मॉल होगा, स्मॉल में प्रेजेंट होगा, याद रखिएगा। मैं शॉर्टकट लिख रहा हूं लेकिन आपको पूरा कवर करना है, ठीक है। अगर आप और भी चीज की बात कर सकते हैं, यहाँ पे, यहाँ पे जो सेल्स होते हैं स्टूडेंट वो सिमिलर इन स्ट्रक्चर आप बोल सकते हैं, उनके जो सेल्स होंगे वो स्ट्रक्चर उनका सबका सिमिलर होगा, और इनके पास पतला सा एकदम झिल्ली जैसा बोल सकते हैं इलास्टिक सेल वॉल होगा, जो कि सेलुलोज का ही बना हुआ होगा। आपको तो पता ही है प्लांट सेलुलोज का बना होता है, इसलिए मैं यहाँ पे उसका चर्चा नहीं करूंगा, ठीक है। आगे अगर बढ़ते हैं, इनका जो सेल जो होता है वो राउंडेड टाइप में होता है। कैसा होता है स्टूडेंट, राउंडेड टाइप में। अब बहुत बच्चे सोच रहे होंगे सर कैसा बोल रहे हैं, तो एक बार क्या फिगर बता सकते हैं, तो एकदम फिगर बता सकते हैं। आप देखिए फिगर भी मैं यहाँ पे आपके लिए बता देता हूँ। चलिए, आपका ऐसे हुआ, ऐसे हुआ, ठीक है स्टूडेंट, ऐसे, फिर आपका इसको बढ़ा दिए ऐसे, बस ज़्यादा नहीं बनाऊंगा, नहीं तो बनाते बनाते तो शाम हो जाएगी, अब पता चलेगा फिगर भी ख़त्म नहीं हुआ। ये आपका बीच में, ये आपका ऐसे बीच में, और ये आपका ऐसे बीच में, और ये आपका ऐसे बीच, और ये। अब जब मैंने फिगर बना दिया, अब मेरा भी हक बनता है कि क्वेश्चन करने का। चलिए क्वेश्चन करते हैं। ये आपका जो फिगर जो बीच वाला जो आप देख रहे हैं ये ए है, ये आपका स्टूडेंट बाहर वाला बी है, और ये आपका अंदर वाला सी है। और तीनों का आप कमेंट सेक्शन में आप बताएंगे स्टूडेंट, कमेंट सेक्शन में कि तीनों का नाम क्या होगा, क्योंकि आपको सेल चैप्टर में पढ़ा दिया गया है। नेम बताना है आपको तीनों का स्टूडेंट, नेम कमेंट सेक्शन। सभी बच्चे जो भी वीडियो को देख रहे हैं ईमानदारी से सभी का नाम बताएंगे, कहीं आप सेल चैप्टर को झांकने नहीं जाएंगे, यहीं से आपको बताना है, ठीक है। ऐसा कुछ स्ट्रक्चर होता है स्टूडेंट, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको पता चल रहा है कि राउंडेड होगा ये स्ट्रक्चर। कैसा होगा स्टूडेंट, राउंडेड आप बोल सकते हैं, ठीक है। ये जो आप MERISTEMATIC TISSUE का ये स्ट्रक्चर मैं यहाँ पे लिख देता हूं, ये किसका है, MERISTEMATIC का है, MERISTEMATIC, MERISTEMATIC TISSUE, ठीक है, MERISTEMATIC TISSUE का है। अब ये राउंडेड है, इसके साथ साथ मैंने आपको क्या बताया कि ये आपका थोड़ा सा रेक्टेंगुलर शेप में भी हो सकता है, थोड़ा सा मतलब आप बोल सकते हैं पूरा पैक होता है ये। आपको समझ में आ रहा है यहाँ पे, मतलब यहाँ पे आपको कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं होने वाला है। तो ये आपने पढ़ लिया। अब अगर आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे आप ओवल भी शेप लिख सकते हैं, पॉलीगोनल भी शेप लिख सकते हैं, ये सब लिख सकते हैं, पॉलीगोनल शेप टाइप, ठीक है। ये शेप का मैंने यहाँ पर चर्चा कर दिया आपसे शेप के बारे में। अब अगर स्टूडेंट आगे बढ़ते हैं, आपका न्यूक्लियस भी चर्चा हो गया, वैक्यूल भी चर्चा हो गया, और इस सेल के पास एक एबिलिटी है डिवाइड करने का, एबिलिटी टू डिवाइड, तभी तो इसका नाम क्या है, डिवाइडिंग टिश्यू है, ठीक है। सेल के पास, यहाँ मैं लिख देता हूँ सेल के पास, यहाँ पे डिवाइडिंग टिश्यू इसका नाम इसीलिए पड़ा। अगर और भी चीज की यहाँ पे बात कर, कर सकते हैं, इसका लोकेशन सबसे बड़ा पॉइंट, लोकेशन। बहुत बच्चे को समझ में नहीं आता कि आखिर लोकेशन होता क्या है, कहाँ पे होता होगा लोकेशन, ठीक है। तो लोकेशन आपका इसमें जो होता है ग्रोथ रीजन बोल सकते हैं प्लांट का, किसका, प्लांट का growth region, growth region of plant. और ये आपका कहाँ कहाँ पे होगा, प्लांट्स के टिप पे आप बोल सकते हैं, सॉरी प्लांट्स बोल रहे हैं, रूट के टिप पे, tip of root, shoot, stem, ठीक है। और मैंने बताया था शुरू में ब्रांचेज भी, वो आपका किसने बताया था, रूट, स्टेम और ब्रांचेज आपका किसने बताया था, मैंने मैं बताया था आपको Apical meristem में। तो मैं यहाँ पे बता रहा हूँ आपको MERISTEMATIC TISSUE का पूरा, तो MERISTEMATIC TISSUE जब बता रहा हूँ तो उसमें आपका एपिकल, लेटरल, इंटरकैलरी सब आ जाएगा। आपको बात समझ में आ रही है, तो तीनों आ जाएगा, तीनों को लेकर ही आपको चलना है, ठीक है। तो ये चीज आपने यहाँ पे देख लिया। अब आते हैं स्टूडेंट Apical meristem पे, फिर से एक बार यहाँ पे ड्रॉ करने का मौका आपको मिलेगा, तो एक बार फिर से हम लोग क्या करते हैं, ड्रॉ कर देते हैं। चलिए ड्रॉ कर दिए, अब थोड़ा सा इसको ऊपर कर देते हैं यहाँ तक आपको, ताकि समझ में कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब क्या करेंगे यहाँ से स्टूडेंट, ऐसा ऐसा एक लाइन, फिर एक यहाँ से लाइन। अब यहाँ पे क्या करेंगे स्टूडेंट, फिर से एक बार एक बार और ड्रॉ कर देते हैं। चलिए ड्रॉ करने में तो बहुत मजा आ रहा है ना। चलिए फिर यहाँ पे लिखते हैं, पहला आपको यहाँ पढ़ना है Apical meristem, एपिकल एम लिख दे स्टूडेंट, कोई दिक्कत। दूसरा आप क्या पढ़ सकते हैं स्टूडेंट यहाँ पे, दूसरा आप बोल सकते हैं, दूसरा लेटरल ही लेके चलते हैं, चलिए लेटरल। तीसरा आपका इंटरकैलरी। अब मैं आपको सबको एक बार में क्विक यहाँ पे बताऊंगा ताकि आपको इजीली वैसे समझ में आ जाए। एपिकल, एपिकल नहीं पढ़ लेना इसको, एपिकल, ठीक है। तो पहला एपिकल में मैं यहाँ पे लिखता हूँ, इसका जो लोकेशन होगा स्टूडेंट, लोकेशन आपको तो शुरू में ही बता दिया गया है। लोकेशन जो इसका स्टूडेंट होगा ये कहाँ कहाँ पे होगा, ग्रोइंग एपिसेज आप बोल सकते हैं। अब ग्रोइंग एपिसेज क्या है, वहीं जो रूट और शूट के बारे में मैंने जो बताया उसी के मेन पार्ट्स को बोलते हैं, ठीक है। आप यहाँ पे लिप्स भी बोल सकते हैं, कहाँ कहाँ पे, रूट के टिप्स पे, सूट स्टीम, सॉरी स्टीम लिखिए, और आप ब्रांच लिख सकते हैं, लिप्स लिख सकते हैं, ठीक है, लिप्स लिख सकते हैं। इन सभी के कहाँ पे होता है? टिप्स पे होता है, टिप्स पे, याद रखिएगा, याद रखना ये सभी चीज को, ठीक है। तो यहाँ पे आप इसका और भी चीज जान सकते हैं एपिकल के बारे में क्या होता है, एपिकल का फंक्शन मेन क्या होगा स्टूडेंट? एपिकल का मेन फंक्शन होता है increase, increase in height, height में इंक्रीजमेंट लाएगा। याद रखिएगा किस चीज को बढ़ा के, by the elongation, by the elongation of stem and roots, मतलब कि रूट्स के और स्टीम के, याद रखिएगा रूट और स्टीम के इलोंगेशन होने के कारण आपका क्या होगा स्टूडेंट, आपका पूरा प्लांट का भी ग्रोथ होगा। आपको बात समझ में आ रही है? कोई दिक्कत यहां तक? आई थिंक आपको यहां तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं, अगर इसमें और भी आप पार्ट पढ़ सकते हैं। इसी को सबसे बड़ा पॉइंट है स्टूडेंट एग्जाम में आता है, प्राइमरी ग्रोथ बोला जाता है। क्या बोलते हैं स्टूडेंट? प्राइमरी ग्रोथ, याद रखिएगा क्या बोलते हैं, प्राइमरी ग्रोथ। कोई दिक्कत यहां तक? आई थिंक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगर स्टूडेंट आगे बढ़ते हैं फिर से, इसको हम लोग दो नाम देते हैं, दो नाम। अब बहुत बच्चे सोचेंगे क्या क्या नाम है सर, एस ए एम और आर ए एम। जो मैंने ऊपर आपको बताया था कि सूट वाले पार्ट में होगा सूट Apical meristem, तो shoot S for shoot, A for apical, M for meristem. यहाँ पे मैं लिख दूं सूट Apical meristem. अब तो बहुत बच्चे समझ गए होंगे कि राम का क्या मतलब है। राम का मतलब है रूट Apical meristem. कोई दिक्कत यहां तक? कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। चलिए ये पार्ट आपका हुआ खत्म। एपिकल में इससे ज्यादा नहीं पढ़ना है, जो जो NCERT में था मैंने बता दिया, और एक्स्ट्रा आपको मैंने ये बताया प्राइमरी ग्रोथ। इसको तो 100% याद रखिएगा, एग्जाम में 100% ये क्वेश्चन आता है कि प्राइमरी ग्रोथ कहाँ पे होता है, तो वो Apical meristem के द्वारा होता है, ठीक है। आप इसको ध्यान में रखिएगा, याद रखिएगा, ठीक है। कोई दिक्कत? अब आते हैं lateral meristem student. Lateral meristem की अगर चर्चा करें तो थोड़ा कलर बदल लेते हैं। चलिए अगर lateral meristem की चर्चा करते हैं तो ये किस चीज में हेल्प करता है स्टूडेंट? डायमीटर या फिर गिर्थ, आप बोल सकते हैं डायमीटर, सरकमफ्रेंस, गिर्थ, जो बोलिए आप। NCERT में तो गिर्थ लिखा हुआ है। डायमीटर और गिर्थ बढ़ाता है किस चीज का? प्लांट्स का। डायरेक्ट आप लिखेंगे प्लांट्स का। आई ई आप बोल सकते हैं देयरफॉर शूट या फिर रूट इंक्रीज करता है, शूट या फिर रूट इंक्रीज करता है। आपको हो सके राइटिंग थोड़ा बहुत प्रॉब्लम हो रहा हो, क्योंकि मुझे लिखने में भी प्रॉब्लम हो रहा है, ठीक है। मैं हाथ से अगर टच करके इस पे लिखता हूँ तो ये ऊपर नीचे थोड़ा होने लगता है, इसलिए हैंड को थोड़ा ऊपर करके लिखना पड़ता है, तो उसके लिए आप थोड़ा सा समझ लेंगे।
तो ये आपका हो गया। अब आप, अगर आप बढ़ते हैं आगे, देखिए बार बार खुल रहा है, अगर आप आगे बढ़ते हैं इसी को बोलते हैं student secondary growth, secondary growth, secondary growth. समझ में आ रहा है? कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। प्राइमरी ग्रोथ कौन था स्टूडेंट? प्राइमरी ग्रोथ आपका था Apical meristem के द्वारा, जहां पे आपका सूट रूट का इलोंगेशन होता था, उसके टिप बढ़ते थे। और ये क्या है सेकेंडरी ग्रोथ, जहां पे आपका मोटापा आप बोल सकते हैं प्लांट का बढ़ेगा, सूट और रूट का। कोई दिक्कत यहां तक? कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आपको समझ में आ गया इजीली, वैसे समझ में आपको पूरा आ जाना चाहिए, ठीक है। अब हम लोग स्टूडेंट आगे बढ़ते हैं किस पॉइंट पे, अब आते हैं हम लोग का नेक्स्ट है इंटरकैलरी। इसमें इतना ही आपको पढ़ना है। अच्छा, इसमें NCERT के हिसाब से एक मिनट देख लेते हैं NCERT में और क्या दिया हुआ था। हाँ, कैम्बियम का चर्चा किया हुआ था, चलिए उसका भी चर्चा कर लेते हैं। बहुत बच्चे सोचेंगे कि सर कैम्बियम के बारे में नहीं बताए, तो कैम्बियम का यहाँ चर्चा किया हुआ था। तो लेटरल के अंदर दो पार्ट यहाँ पे आएंगे, एक कॉर्क कैम्बियम और एक आपका वैस्कुलर कैम्बियम। क्या क्या स्टूडेंट? एक आपका कॉर्क कैम्बियम और एक आपका वैस्कुलर कैम्बियम। याद रखिएगा वैस्कुलर है कैम्बियम। अब वैस्कुलर टिश्यू तो ऐसे हम लोग आगे पढ़ना है। ये कहाँ पे होता है स्टूडेंट, इसका मैं लोकेशन लिख दूं, बीनीथ द रूट्स, रूट्स के जस्ट नीचे। बीनीथ का मतलब रूट्स के जस्ट नीचे। और ये कहाँ होता है? वैस्कुलर बंडल में, वैस्कुलर बंडल्स में, याद रखिएगा वैस्कुलर बंडल्स में याद रखना है। और वैस्कुलर बंडल क्या होता है, वैस्कुलर टिश्यू क्या होता है, वो आपको पढ़ने के लिए मिलेगा जब जाइलम फ्लोएम पढ़ रहे हैं, वहीं पे आपको देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। जाइलम फ्लोएम को ही बोलते हैं वैस्कुलर बंडल्स, ठीक है। कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए यहाँ तक। अब फिर अगर स्टूडेंट आगे बढ़ते हैं यहाँ से, अब आपका आता है कौन सा पार्ट, आपका intercalary meristem. अब ये तो बहुत इंटरेस्टिंग है, इसको भी थोड़ा शॉर्टकट में जल्दी से बता दें ताकि स्टूडेंट का वीडियो बहुत लंबा बन चुका है अभी तक, वो भी सोचेंगे कि इतना बड़ा वीडियो हो जा रहा है, फिर प्रॉब्लम होगा आप लोग, है ना, समझने में भी थोड़ा दिक्कत होता है। इसीलिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, फटफट इसको भी बता देता हूँ इंटरकैलरी को। तो इंटरकैलरी का लोकेशन कहाँ होगा, between the region of PT. PT का मतलब परमानेंट टिश्यू, मतलब कि मेरिस्टेमेटिक के जो बाद परमानेंट बनता है, यही इंटरकैलरी लास्ट है, यही ग्रोइंग लास्ट है, इसके बाद सीधा आपका कहाँ आ जाएगा स्टूडेंट, परमानेंट टिश्यू। लेकिन आप इंटरकैलरी को ये नहीं बोल सकते कि ये परमानेंट है, फिक्स है। अगर ये होता तो ये परमानेंट टिश्यू का पार्ट होता, लेकिन ये भी ग्रो करता है, ऐसा नहीं है कि ग्रो नहीं करता। आपको दिक्कत बात समझ में आ रही है, कोई परेशानी यहाँ तक नहीं होनी चाहिए। इसमें क्या होता है स्टूडेंट, ये कहाँ पाया जाता है, बेस ऑफ नोड्स में, बेस ऑफ नोड्स और इंटरनोड्स में ये पाया जाता है। कोई दिक्कत यहाँ तक, कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। ये लिप्स में भी आप बोल सकते हैं, लिप के भी बेस में बोल सकते हैं। तो आई थिंक आपको ये पूरा वीडियो स्टूडेंट समझ में आ गया होगा। पूरा मैंने बता दिया Apical meristem क्या होगा, लेटरल क्या होगा, इंटरकैलरी क्या होगा, आप देख सकते हैं। तो फिर मिलेंगे स्टूडेंट नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।